ये कैसे सब माया के बखान कर दा मैं तो जिया था वो जोड़ी मोर तोरे चे खातिर तन राखे हम बैठा मोर तोरे चे खातिर।
ए कैसे सब माया के बखान कर दा मैं तो जिया था वो जोड़ी मोर तोरे चे खातिर तन राखे हवा वही मोर तोरे चे खातिर।
बस्तर में माँ दंतेश्वरी, राजिम में राजीव लोचन, चंपारण के पुण्य क्षेत्र में मुखरित है वैष्णव दर्शन, डोंगरगढ़ स्थित बमलाई माता, रामगिरी से कालिदास है गाता, आरंग स्थित बागेश्वर, सिंघनपुर की गुफा मुखर, वाल्मीकि का आश्रम सुंदर पावन, सीता की आँखों का भादों सावन, लवकुश की जन्मस्थली तुरतुरिया की गोद पली। यह है हमारे छत्तीसगढ़ का सांस्कृतिक वैभव और जिसका गायन किया है महान साहित्यकार श्री दानेश्वर शर्मा जी ने। लोक साहित्य के मर्मज्ञ पंडित दानेश्वर जी शर्मा का जन्म ग्राम मेडसेरा जिला दुर्ग में भागवताचार्य पंडित गंगा प्रसाद द्विवेदी के घर धर्मपारायण श्रीमती इंदिरा द्विवेदी जी की कुक्ष से 10 मई सन 1931 को हुआ। शर्मा जी बचपन से ही कुशाग्र बुद्धि के रहे हैं। विद्वान पिता और धर्मपरायणा माँ का प्रभाव श्री दानेश्वर शर्मा जी पर पर्याप्त पड़ा है। शर्मा जी ने बीए, एलएलबी तक की परीक्षा उत्तीर्ण की। इसके पश्चात वकालत करनी प्रारंभ कर दी। कुछ समय पश्चात भिलाई इस्पात संयंत्र के संपादकीय विकास विभाग को अपनी सेवाएं देने लगे। वहीं से मैनेजर पद से सेवानिवृत्त हुए। सन 1955 से सारस्वत साधना का श्री गणेश कर निरंतर उत्कृष्ट ग्रंथों का प्रणयन करते आ रहे हैं। इनकी प्रथम रचना बेटी की विदा ने अत्यंत ख्याति अर्जित की। आज भी वह रचना कंठहार बनी हुई है।
मायकेला देखे होगे साल गा भैया तुमन ने छटबे सार दो बहनी के नैये खियाल गा कनखी कस कैसे निमार दो।
अब तक आचार्य दानेश्वर शर्मा जी की लगभग छह पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं और अन्य प्रकाशनाधीन हैं। आचार्य दानेश्वर शर्मा जी बहुमुखी प्रतिभा संपन्न रचनाकार हैं। आपने विवेचनात्मक ग्रंथ, हिंदी गीत, खंड काव्य, ललित निबंध, छत्तीसगढ़ी में कविताएँ और गीत, हिंदी में कविताएँ और गीत दे करके हिंदी साहित्य को भरपूर योगदान दिया है। माँ सरस्वती के कोष को भरने का प्रणम्य प्रयास किया है। विवेचनात्मक ग्रंथों में छत्तीसगढ़ के लोकगीत सन उन्नीस सौ बासठ में प्रकाशित हुआ और दूसरी कृति है हिंदी गीत संग्रह, हर मौसम में छंद लिखूँगा, ये सन उन्नीस सौ तिरानवे में प्रकाशित हुई। और आपने लव कुश खंड काव्य लिखा है जो 2001 में प्रकाशित हुआ, बहुचर्चित खंड काव्य है। ललित निबंध संग्रह में लोक दर्शन 2003 में प्रकाशित हुआ और छत्तीसगढ़ी कविता संग्रह तपत करूं भाई तपत करूं, यह जो है 2006 में प्रकाशित हुआ।
तपत कुरु भाई तपत कुरु, बोल रे मिट्ठू तपत कुरु, बड़े बहनिया तपत कुरु, सड़ी मझनिया तपत कुरु।
और हिंदी काव्य संग्रह गीत और अगीत यह 2007 में प्रकाशित हुआ। इनके अतिरिक्त विभिन्न प्रतिष्ठित पत्र पत्रिकाओं में श्री शर्मा जी की रचनाएँ प्रकाशित होती रही हैं। पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय रायपुर के एमए के लोक साहित्य विषय हेतु श्री शर्मा जी की कविताएँ संकलित हैं। शर्मा जी की चर्चा शिकागो विश्वविद्यालय द्वारा प्रकाशित रिवोल्यूशनिज्म इन छत्तीसगढ़ी पोएट्री में भी हुई है। श्री शर्मा जी विश्व प्रसिद्ध संस्था फोर्ड फाउंडेशन द्वारा भारत में विकास हेतु सरकारी एवं गैर सरकारी संगठनों के साथ 50 वर्षीय साझेदारी पर प्रकाशित 11 पुस्तकों के संपादकीय सलाहकार भी रहे हैं। इनके गीतों के ग्रामोफोन रिकॉर्ड्स व कैसेट्स देश की प्रसिद्ध कंपनियों जैसे his masters, voice Calcutta, music India, Polydor Mumbai, Sargam records Banaras, Venus records Mumbai द्वारा बनाए गए हैं।
ई तोरी बिना जोड़ी सब बिरथा है जीना हो बिरथा है जीना।
ये दिया बिना बाती कैसे पानी बिना मीना वो पानी बिना मीना।
और इसके अतिरिक्त शर्मा जी बहुत अच्छे फिल्मी गीतकार भी हैं। फीचर फ़िल्म मोर धरती मैया में आपके गीत शामिल हैं। लोग उसे बड़े आदर और श्रद्धा के साथ सुनते हैं। कवि सम्मेलनों के कुशल मंच संचालक के रूप में भी शर्मा जी को पर्याप्त सफलता मिली है। आप श्रीमद् भागवत के प्रवचनकार के रूप में भी प्रसिद्ध हैं। जहाँ तक शर्मा जी की काव्य भाषा का प्रश्न है, वास्तव में इनकी काव्य भाषा में जहाँ भावनाओं का सुंदर परिपाक हुआ है, वहीं निबंधों में गहन चिंतन दिखाई देता है। अपनी असाधारण प्रतिभा से आप साहित्य जगत को प्रकाशित करते रहेंगे, ऐसा हमारा विश्वास है। हिंदी साहित्य जगत सदैव आपका ऋणी रहेगा और हमारी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि आप दीर्घायु हों और निरंतर सारस्वत साधना करते हुए कीर्तिमान स्थापित करते रहें। बच्चों, आपके पाठ्यक्रम में छत्तीसगढ़ की लोक कलाएँ, इस निबंध को लिखा है श्री दानेश्वर शर्मा जी ने। हम उस पर चर्चा करते हैं। वास्तव में छत्तीसगढ़ की लोक कलाएँ निबंध छत्तीसगढ़ की हमारी सांस्कृतिक विरासत को, हमारे सांस्कृतिक वैभव को हमारे सामने रखने में समर्थ है। शब्दानुशासनम में कहा गया है, लोके वेदे च, अर्थात लोक में और वेद में। लोक की यह प्रथम प्रतिष्ठा अकारण नहीं है, वह वेद से भी अधिक प्राचीन है। वैदिक काल के पहले से जनमानस रहा है, लोगों की अभिव्यक्तियाँ रही हैं, यह लोक रहा है, हमारी लोक कलाएँ रही हैं, हमारे लोकगीत रहे हैं, हमारी लोक कथाएँ रही हैं। लोकमानस ने धरती को माता और अपने को उसका बेटा माना है। माता भूमि पुत्रोहम पृथिव्याह, माता भूमि है, माता हमारी भूमि है और हम माता के पुत्र हैं, हम धरती माता के पुत्र हैं। जैसे जननी जन्मभूमिश्च स्वर्गादपि गरीयसी, जननी और जन्मभूमि यह स्वर्ग से भी बड़ी होती हैं। नाते रिश्तों के इस प्रेम ने उसे प्रकृति और उसकी संतान के साथ जोड़ दिया। यहीं से फूटी लोक रचना की अजस्र धारा, लोकगीत, लोक गाथा, लोकनाट्य और लोक नृत्य, जो आज तक निरंतर प्रवाहित होती चली आ रही है। मनुष्य का संपूर्ण चिंतन, दर्शन, राग और विराग लोक कला में इसी कारण सन्निहित है। जब हम पैदा हुए, खुशी में हमारी माँ गुनगुनाई और वही गुनगुनाहट ही आगे चलकर लोकगीत बन गई, लोक साहित्य बन गई। बच्चों, एक नवंबर 2000 से छत्तीसगढ़ स्वतंत्र राज्य के रूप में अस्तित्व में आया। यहाँ कभी 36 किले थे। रायपुर, दुर्ग, राजनांदगांव, बिलासपुर, रायगढ़, सुकमा, दंतेवाड़ा, सूरजपुर, बीजापुर आदि 29 जिलों में यह भूभाग साहित्य, संगीत और कला के क्षेत्र में अपनी अनेक विशेषताओं के लिए प्रसिद्ध है। रायपुर वर्तमान बलौदाबाजार जिले के तुरतुरिया नामक स्थान में महर्षि वाल्मीकि का आश्रम माना जाता है। वास्तव में हमारे जो ऋषि महर्षि थे वे एक जगह टिकते नहीं थे, आज यहाँ तो कल वहाँ। लेकिन महर्षि वाल्मीकि ने तुरतुरिया को अपना आश्रम बनाया था। इनके आश्रम का प्रमाण तमसा नदी के किनारे भी मिलता है। इस नाते लोगों का ये कहना है कि कविता की पहली ऋचा फूटी वाल्मीकि आश्रम में। अभी यह प्रमाणित नहीं हो सका है कि वो तमसा नदी के किनारे जो वर्तमान में टमस है, वहाँ मानिसात प्रतिष्ठा त्वमगमः शाश्वती समा यत क्रौंच मिथनादेकम अवधीय का मोहितम। ये रामायण का ये पहला अनुष्टुप छंद है जो शाप देते हैं महर्षि वाल्मीकि। तो यह अभी अनुसंधान चल रहा है कि वो तुरतुरिया में यह कृति सामने आई या तमसा नदी के टमस के किनारे आई। लेकिन आदि शंकराचार्य के गुरु गोविंद पाद स्वामी इसी धरती के संत थे।
छत्तीसगढ़ लोक कला का भी गढ़ है। यहाँ खेत, खार, पर्वत, नदियां, वन, उपवन सब गाते हैं।
अरपा पैरी के ढार महानदी है अपार, इंद्रावती हा पखारे तोर पैया।
जब लोकगीत गाए जाते हैं तो धरती गाती है, खेत गाते हैं, खार गाते हैं, पर्वत झूमते हैं, नदियां उफनती हैं, वन उपवन सब झूम झूम कर हमारे लोकगीतों से ताल मिलाते हैं। गेहूं गाए गीत खेत में और बाजरा झूमे नाचे, चना बजाता घुंघरू छन छन और मूग जो कविता बाँचे। लोकगीत की कड़ी कड़ी में जीवन का सरगम सजता है। लोक कला का जादू ऐसा कदम कदम बंधन लगता है, कदम कदम बंधन लगता है। वास्तव में लोक कला के इन जादूगरों का लंबा इतिहास है, किंतु आज भी छत्तीसगढ़ में ऐसे सैकड़ों कलाकार हैं जिन्होंने देश के कोने-कोने में और विदेशों में भी अपनी छाप रख छोड़ी है। झूमते झूमते लोकगीत गाए जाते हैं। किसी भी अंचल के लोकगीतों में पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं का आधिक्य रहता है। छत्तीसगढ़ में भी यही स्थिति है, किंतु ये बात छत्तीसगढ़ी लोकगीतों को अन्य भारतीय लोकगीतों से अधिक विशिष्ट बनाती है, वह है धुनों की विविधता। ददरिया, सुआ, गौरा, भोजली, जमारा, बिहाव और भजन यहाँ के प्रमुख लोकगीत हैं। ददरिया श्रृंगार गीत है। संझा के बेरा तरोई फूली रे, संझा के बेरा तरोई फूली रे, तोर चिमटी भर कन्या तो ही लह खुले रे। अर्थात शाम के समय तरोई का फूल खिलता है। एक चिमटी में समा जाने वाली तुम्हारी पतली कमर तुम्हारे व्यक्तित्व को और अधिक निखार देती है। यह सात्विक श्रृंगार का सर्वोत्कृष्ट उदाहरण है। इस गीत में सवाल जवाब भी चलता है।
खेत में या तालाब नदी के पास में बैठे हुए किसी नायक ने ददरिया का एक पद गा दिया और दूसरी ओर से भी किसी ने उसका जवाब दे दिया तो स्पर्धा शुरू हो जाती है। यह सिलसिला काफी लंबा चलता है और आसपास छिटके हुए श्रोता इस प्रतिस्पर्धा का आनंद लेते हैं। लोक कला में आशु कवित्व भी है और ददरिया उसका जीता जागता उदाहरण।
चितावर में वो चिरई बोले, चितावर में वो चिरई बोले, मन के कल्पना ना नहीं खोले। तोला कौन बनमा, ओ तोला कौन बनमा खोजो मोर मैना मंजूर, जोड़ी मोला, जोड़ी मोला तार ले बेरे दो जोड़ी।
सुआ गीत। सुआ गीत में महिलाएं बांस की टोकनी में भरे धान के ऊपर अपने सिर पर रख के सुआ अर्थात तोते की प्रतिमा रख देती हैं और उसके चारों ओर वृत्ताकार स्थिति में नाचती गाती हैं। सुआ को छत्तीसगढ़ी में लोकगीतों में कबीर के हंसा की तरह आत्मा का प्रतीक माना गया है। सुआ गीत की सर्वोत्कृष्ट जो गायिका हैं श्रीमती अमृता और श्रीमती कुलवंतिन का नाम आता है। दीपावली के समय कार्तिक अमावस्या की रात को गौरी यानी पार्वती की पूजा होती है। गोंड जात की महिलाएं इस अवसर पर जो गीत गाती हैं वो गौरा गीत कहलाते हैं। छोटे पदों में किंतु बड़ी ऊर्जा भरे इन गीतों में श्रोताओं को भी झुमा देने की ताकत है। रात भर की पूजा अर्चना के बाद प्रातः विसर्जन के समय गीतों के भाव में करुणा आ जाती है। देवी को अगले वर्ष फिर आने का निमंत्रण देती हुई महिलाओं की आंखों में आंसू आ जाते हैं, आंखें आंसू से नम हो जाती हैं और ये गौरा गीत गाने में जो सर्वाधिक प्रसिद्धि मिली है डॉक्टर ममता चंद्राकर, साधना यादव, अनुराग ठाकुर, कविता वासनिक आदि के स्वर में गौरा गीत बहुत अच्छे लगते हैं। बच्चों, फिर आता है जमारा।
जमारा भी शक्ति की आराधना है। नवरात्र के पर्व में गेहूँ के उगे हुए अंकुर के माध्यम से शक्ति स्वरूपा प्रकृति पूरे गाँव को बल देती है। छत्तीसगढ़ के प्रमुख लोकगीत गायक लाला फूलचंद श्रीवास्तव, भैयालाल हेड़ाऊ, वैतल राम साहू और पंचराम मिर्झा, केदार यादव, नर्मदा प्रसाद वैष्णव, कोदूराम वर्मा, शिव कुमार तिवारी, शेख हुसैन और प्रकाश देवांगन के नाम बहुत ही प्रसिद्ध हैं। जैसे सुघर सुघर कथा और सुघर सुघर कहनी, सुघर सुघर कथा और सुघर सुघर कहनी, सुन ले भैया सुन ले बहिनी, सुन ले भैया सुन ले बहिनी। हमारे छत्तीसगढ़ में लोक गाथा बहुत प्रसिद्ध है। वास्तव में लोक गाथा ये बड़ी कहानियां हैं। छत्तीसगढ़ में प्रचलित लोक कथाओं में ढोला मारू, सोन सागर, दसमत कैना, भरथरी, आल्हाखंड, पंडवानी, देवार गीत, बांस गीत, चंदैनी, लोरिक चंदा आदि प्रमुख हैं। लोक गाथा गायकों में इस समय पद्म भूषण श्रीमती तीजन बाई और श्रीमती सूरजबाई खांडे के नाम उभर कर आए हैं, जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। पूरे विश्व में श्रीमती तीजन बाई ने छत्तीसगढ़ का नाम रोशन किया है। सूरजबाई बिलासपुर की रहने वाली हैं और ढोला, भरथरी और चंदैनी गाती हैं। एकल स्वर में भी समा बाँध देने वाली है गायिका, अपनी विधा के लिए अलग से पहचानी जाती है। रूस में हुए भारत महोत्सव में भी उन्होंने अपनी कला का प्रदर्शन किया था और रूस में छत्तीसगढ़ का नाम रोशन किया।
लोक गाथा का विशाल भंडार देवार गीत में मिलता है। देवार एक बच्चों एक घुमंतु जाति है, इसका पूरा परिवार कलाकार होता है। केवल रुंजू माने एक तारा, रुंजू मतलब एक तारा, बजाकर ही सभी श्रोताओं को मंत्रमुग्ध कर देने वाला देवार अपनी शैली और धुन के कारण पहचाना जाता है। मार दिस पानी बिछल गे बाट और ठमकत केवटिन चालीस बाजार। मार दिस पानी बिछल गे बाट और ठमकत केवटिन चालीस बाजार। केवटिन गिर गे माड़ी के भार, केवट उठाए नग डेना के भार। देवार जात की महिलाएं प्रायः गाती और नाचती हैं। नाचने की कला में ये इतनी प्रवीण होती हैं कि लोक नृत्य में देवरनी नाच एक विधा हो गई है। देवार जात के कलाकारों में मनहरण, कौशल, गणेश, बरतनिन बाई, किस्मत बाई, फिदा बाई, पद्मा आदि प्रमुख हैं। इनके नाम बड़े सम्मान के साथ लिए जाते हैं।
गैसे रामायण राम बिना अर्जुन के बखाने बान, अर्जुन के बखाने बान। पोथी हरन भाई तोर सहदेव बिना राजा करन बिना दान, अजी राजा करन बिना दान। दसो जन्म के दस मत कैना तै मिर्गा मोहनी के जात, अहा तै मिर्गा मोहनी के जात। अपन करम तगा धीरे कई कारण पाए है ओड़िया भतार, आहा पाए ओड़िया भतार। करम के लिखला कोंटा रे बाई मेटाना वाला गंवार, आहा मेटाना वाला गंवार। ब्रह्मा के लिखे छठी के बाँचे समय मा उतरेला पार, आहा समय मा उतरेला पार।
अब बच्चों, बहुत विश्व प्रसिद्ध है पंडवानी। पंडवानी जो है ये पांडवों की कथा है। झाड़ू राम देवांगन पंडवानी के शिखर कलाकार थे। हम उन्हें शिखर पुरुष के नाम से जानते हैं। उन्हें मध्य प्रदेश शासन का शिखर सम्मान प्राप्त था। विदेशों में भी उनके अनेक कार्यक्रम हुए हैं। उनके शिष्यों की बहुत बड़ी संख्या है, जिनमें से पूनाराम निषाद को संगीत अकादमी का पुरस्कार प्राप्त हुआ है। श्रीमती तीजन बाई कापालिक शैली की पंडवानी गायिका हैं। उन्हें पद्म भूषण का अलंकरण प्राप्त है। और रेवा राम, लक्ष्मीबाई, सामे शास्त्री देवी आदि सिद्ध हस्त पंडवानी गायक और गायकों की श्रेणी में रितु वर्मा भी उतर कर आई हैं और आज रितु वर्मा नाम रोशन कर रही हैं। पंडवानी का एक उदाहरण देखिए। रथ ला हाँकत हे भगवान, रथ ला हाँकत हे भगवान, कुकुर लुंगी सांप सलगनी हाथी हदबद गधा गदबद, सेना करिस पयान, रथ ला हाँकत हे भगवान। बच्चों, हमारे छत्तीसगढ़ में जो लोक नाट्य है उसका कलेवर और तेवर देखने लायक है। छत्तीसगढ़ के लोक नाट्यों में प्रमुख हैं नाचा, चंदैनी और रहस। नाचा अत्यंत सशक्त विधा है और लोकप्रिय भी। इसमें पुरुष ही महिला के वेश में परी बनकर गाते और नाचते हैं। दो चार नाच के बाद गम्मत या प्रहसन होता है,
आप बता ये रोग है। और जैसे बेंदरा ये डाली लो डाली कूदते नहीं तैसने कूद ली।
जो हास्य से भरपूर होता है, जिसमें जोकड़, जोकर या विदूषक के अतिरिक्त कुछ अन्य पात्र प्रहसन पेश करते हैं। गम्मत या प्रहसन में अत्यंत तीखा व्यंग होता है, किंतु उसका जो समापन है किसी अच्छे आदर्श को इंगित करता है, मतलब वो बहुत ही परिणामदायक, परिणाममूलक संदेश उसमें निहित होता है। नाचा और गम्मत दोनों को मिलाकर नाचा कहा जाता है। नाचा रात भर चलता है और सवेरे कर्मा के साथ समाप्त होता है। स्वर्गीय मंदराजी दाऊ नाचा के बहुत बड़े कलाकार थे, बल्कि यूं कहें कि नाचा के वो महागुरु थे। आज से 60 वर्ष पहले बुड़रा, रिंगनी और रवेली की नाचा पार्टी प्रसिद्ध मानी जाती थी। बाद में रिंगनी रवेली पार्टी एक हो गई। लालू राम और मदन लाल इस पार्टी के सशक्त कलाकार थे, जिनके नाम से लोग टूट पड़ते थे। वास्तव में लालू राम जी ने माननीय हबीब तनवीर, बहुत प्यारा नाम, बड़ा सम्मानजनक नाम है छत्तीसगढ़ में, इनके निर्देशन में तैयार चरणदास चोर में चरणदास की अविस्मरणीय भूमिका निभाई और विदेशों में भी ख्याति अर्जित की। फिल्म मेसी साहब में उनकी छोटी सी भूमिका प्रभावकारी है। नया थिएटर दिल्ली के एक नाट्य में मद्रासी पंडित का जीवंत रोल करने का करंट ने उसका चित्र छापते हुए टिप्पणी की थी, Hindi stage has yet to find Lalu Ram. अर्थात हिंदी रंगमंच पर अभी तक लालू राम पैदा नहीं हुआ है। यह हमारे यहाँ के कलाकारों की गरिमा है, हमारे छत्तीसगढ़ की यही सारस्वत संपदा है। भिलाई इस्पात संयंत्र द्वारा आयोजित भारत प्रसिद्ध छत्तीसगढ़ लोक कला महोत्सव में इस लोक कलाकार का अभिनंदन किया गया था। मध्य प्रदेश शासन ने लोक नाट्य के पांच छत्तीसगढ़ी माने जो कलाकार हैं, मदन लाल और भुलवा राम, गोविंद राम, देवी राम और फिदाबाई को तुलसी सम्मान प्रदान किया था। चंदैनी लोकनाट्य में लोरिक और चंदा की प्रणय गाथा प्रस्तुत की जाती है। यह वस्तुतः चंदैनी अब लोक नाट्य की एक ऐसी शैली हो गई है जिसमें कलाकारों की संख्या कम होती है और एक कलाकार अनेक पात्रों का अभिनय कर लेता है। रामाधार, सुखचंद और लतेल राम इस फन में माहिर कलाकार हैं। रामाधार साहू असाधारण प्रतिभा के धनी हैं और मंच पर इतनी अभिव्यक्तियां एक साथ दे देते हैं कि कभी-कभी बौद्धिक दर्शक भी उसके साथ चलने के लिए अपने को असमर्थ पाते हैं। इतने ऊंचे कलाकार। बस्तर का भतरा नाट और बिलासपुर का रहस भी लोकनाट्य है। रहस वस्तुतः रास है, अर्थात कृष्ण की रासलीला का ही सात्विक प्रदर्शन है।